आगामी नगरीय निकाय चुनाव को लेकर कांग्रेस पार्टी के नियुक्त चुनाव प्रभारी चुनाव की तैयारी को लेकर अलग अलग क्षेत्रों में भ्रमण कर कार्यकर्ताओं से मुलाकात करने लगे हैं। उसी के चलते बुधवार के दिन युवा कांग्रेस राष्ट्रीय सचिव और मध्यप्रदेश प्रभारी इशिता सोड़ा bagli के नगर चापड़ा पहुंची, जहां पर युवा कांग्रेस विधानसभा अध्यक्ष दिलीप गुर्जर के नेतृत्व में कांग्रेस कार्यकर्ताओं द्वारा चापड़ा चौराहे पर राष्ट्रीय सचिव का स्वागत किया गया। इस अवसर पर राष्ट्रीय सचिव और मध्यप्रदेश प्रभारी इशिता सोड़ा ने मीडिया से चर्चा करते हुए कहा कि आने वाले नगरीय निकाय चुनाव में कांग्रेस काबिल और युवा कार्यकर्ताओं को अपना चेहरा बनाएगी और चुनाव में अच्छे बहुमत से जीत हासिल करेगी। वहीं इशिता ने कहा कि मध्यप्रदेश की जनता ने 2018 में कांग्रेस को चुना था, लेकिन भाजपा के नेताओं ने पैसे के दम पर बिकाऊ विधायकों को खरीदकर सरकार बनाई है। वहीं इशिता ने बताया कि केंद्र और प्रदेश में भाजपा सरकार के राज्य में लगातार महंगाई बढ़ती जा रही है, जो चिंता का विषय है। वहीं युवाओं को केंद्र और प्रदेश सरकार रोजगार देने में विफल साबित हुई है। चर्चा में राष्ट्रीय सचिव इशिता ने कहा कि जब केंद्र में कांग्रेस की सरकार थी तब 70 रुपए लीटर पेट्रोल था और 400 का गैस सिलेंडर था। उस दौरान भाजपा के लोग गैस सिलेंडर सिर पर रखकर सड़कों पर प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन आज भाजपा की सरकार में ही पेट्रोल 100 रुपए पार कर चुका है। वहीं मीठा तेल 150 रुपए किलो बिक रहा है। अब वह नेता कहां छुपकर बैठे हैं? bagli से रवि पाटीदार की रिपोर्ट।
की अब क्या भूमिका रहेगी, क्योंकि आप देवास जिले के प्रभारी भी हैं, मध्यप्रदेश।
मैं मध्यप्रदेश युवा कांग्रेस की प्रभारी हूँ वर्तमान में, और निश्चित तौर पर मैं जिलेवार दौरा कर कर आई हूँ। वो चुनाव से आगामी चुनावों से भी संबंधित था, क्योंकि पिछली कमेटी रही हो या अभी नवनिर्वाचित कमेटी हो, इन युवाओं ने जनता के संघर्ष की लड़ाई पिछले समय में भी लड़ी है और अभी वर्तमान में भी, चाहे वो बेरोजगारी को लेकर हो, चाहे वो बढ़ती महंगाई को लेकर हो, चाहे किसानों के मुद्दे हो, चाहे क्षेत्रीय जो भी आवाज़ है वो लगातार उठाते हैं। आज समय है कि इन युवाओं को इनका अधिकार मिलना चाहिए। इसीलिए राहुल गांधी जी के दिशा निर्देशन के बाद श्रीनिवास जी के संरक्षण में हम सब ने तय किया है कि युवा कांग्रेस को ज़्यादा से ज़्यादा प्रतिनिधित्व आगामी चुनावों में मिले, जिसके लिए हम प्रयासरत हैं।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।